सूरज की पहरी पिरड़ भी निकल पाती है लेकिन यहां पर किसान अपनी दुकान को सजा करके एक दम से त्यार हो जाते हैं और आप देख सकते हैं कि तो क्या-क्या सब्जी खरीदी आपने लगातार केतने वरसों से खरीद रहे हैं कि यहां पर एक कुछ फीचर हो गया है आप देख सकते हैं वहना यहां शवी जगे बजार लगता था नमस्कार साथियो मैं आपका दोस्ट मंगल को सवाओ और आपका फिर स्वागत है आपके देख समय समय पर आपके लिए ग्यांसे भज़कर और विडियो ब्लॉक लाइब तरह तरह हैं उसी कड़ी में फिर आपके लिए ब्लॉक लाइक कर आ रहा हूं आटा गाओं का देशी बजार जैसा कि आपको मालूम है कि सभी जगे जहां जहां पर कस्वे होते हैं सहर होते हैं हाट या बाजार होते हैं वहां पर तरह तरह के लोग सामान बेचने का काम करते हैं इसी तरह का एक बंदेल खंड का ग्राम आटा है ग्राम आटा में प्रती सोंबार और सुक्रवार को यहां पर सब्जी का बजार लगाया जाता है यहां पर जो छेत्री यहां पर जो क्रिसक होते हैं जो छेत्री काशी भारी का काम करते हैं कश्वाई भारी का काम करते हैं और जो हरी हरी सब्जियां उगाने का काम करते हैं तो इस शेत्र के इस आटा कस्वा के आसपास में जितने भी किसक हैं जितने भी किशान हैं खासकर जो कस्वा साकसैनी मौर रहे हैं जिनको गुलते हैं वो लोग ज्यादा तक तादाद में यहां पर निवास करते हैं और वो हरी सब्जियों को आने का भी काम करते हैं तो वो लोग यह इस बजार में आ करके अपनी सब्जियों को उचित दाम में बेचने का काम करते हैं और जो यहां के जो आटा कसवा के और शेत्र के लोग हैं जोंको हरी सब्जियां करीद नी होती है वह सब्सक्राइब लगे और सब्सक्राइब कर्के अब करते हैं तो उसे का परके रिखाते हैं आपको इस मार्केट में किस कि सब्सक्राइब हैं और उन सब्जियों को लोग उगा करके यहां पर जो भीशने का कम करते हैं और कितने बरΐसों उसे लगातार इस बजार यां खरीदने का काम कर रहे हैं तो चलिए चलते हैं आगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे बिलकुँ सामने एक क्रिसक बंदू है और वो अपनी जो छिलिया है और उसके माध्यम से उसमें यह हरी शबजियां रखे हुए हैं और अपने तराजी वगएर रखे हुए हैं और कुछ भिंडी वगएर हैं इनकी काफी सब्जियां बिख चुकी हैं क्योंकि थोड़ा समय हो गया और हम थोड़ा लेट हो गए और यहां पर सुबह पांच बज़ता है जब सुबह पांच बज़ता है सूरच की पहली जो किरण है वो भी निया उक पाती यहां पर कितने बर्सों से इस काम को कर रहे हैं आपका स्वागत है हमारे चैनल पर क्या नाम है आपका नरेश को सुबहा जी कितने बर्सों से आप यहां पर सबजी बेचने का काम कर रहे हैं 20 साल से और आपने यह जो बैगन बगएरा है जो बिंडी बगएरा है अपने खेस से ही लाएं या खरीद करके लाएं अपनी खेट से चलिए बहुत बहुत धनवाद तो यह किर्शक बंदू है और इन्हों ने बताया कि हम सब्जिय होगाने का काम करते हैं और एक एक और दुकंदार बंदू है इसे जानने का प्रयास करेंगे आपका स्वागत है हमारे चैनल पर क्या नाम है आपका कि बीरबल्पालशों थाफ कहां से आ आ हैंगा भबुववण भबुवण यहां से कितना दूर पड़ता है यहां से 5 km परता तो यह आपने खेट से उगा करके लाएं है या खरीद करके लाएं है खेट से तो आपने यह सब्जिया जो तुड़िया है क्या रेट है यह बीस रुपए के लो और लोकिया पंद्रा पंद्रा रुपए के लो चलिए यह देखिए लोकिया फिल्कित तुम से हरी और ताजी लोकी है और यदि जो भी दर्सक बंदू इसको देख रहे हैं यदि वो चाहें तो यहां से कम बहुत ही कम रेट में और दम्स्ताजी सब्जिय खर दिने का काम कर सकते हैं तो चाहिए अब हम आँगे आपको ले चलेंगे ये के प्याज प्याज बेच रहे हैं एक के बंदू है और एक लोकी और बेच रहे हैं क्यों भी ये तुम्हें पार लोकी अकेली है क्या क्या रेड़ है लोकी आपकी बीस बीस रुपय करो चलिए लोकी बेच रहे हैं चलिए इंसे लोकी खरीद लेते हैं लो आधा करो या लोकी करो तुम हो गई इनसे हमने लोकी ले ली है आप देख शकते एक दस्ताजी है और इसको अपने बैग में डाल लेंगे यह पैसे कर लो अब यह देखे कि काफी लोग हैं जो कि सब्जी खरीदने का काम कर रहे हैं यहां पर दस्ताग வधू है आपका स्वागत है हमारे लगातार कितने वरसों से खरीद रहें? पच्पन साल से लगातार तो यह बजार आप से पहले से भी लग रहा हूँ? अच्छा अच्छा यह बहुत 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 दन्वाद तो जो बुजुर्गे बेखती हैं उनका बताना है पच्पन साल से तो मैं यहां पर सब्जियां खरीदेने का काम कर रहा हूँ और भाईया कद्दू कैसा दिया तीस रुपए के लो एक एक कद्दू और लोकी दौनों लोकी हम खरीच चुके हैं और आप देख सकते हैं आपका स्वागत है कहां से आएं आप भववा से तो सब्जी आपकी बिक्गे ही बच्ची है थोड़ी सी बच्ची है कैरेड है आपकी तुरिया 20 रुपए कलो चलो आदा कलो दे दो इसी से फिर का इनसे भी आदा कलो तुरिया लेते हैं तो आप देखिए बैठो बैठो काम बल्ली सोग बैठे बैठे काम सब कर आप का भी आप लीजिए समधा लीजिए और ये दुगंदार बंदू और हैं और आप देख सकते हैं आपका स्वागत है हमारे चनल पर क्या नाम है आपका बबबुवा से आएं आप भी तो आपने ये अपने आप खेश से लेकर आएं या कहीं खरीद किला हैं क्या रेड़ है आपके ये इसको बोलते क्या है रोंसा बोलते हैं रोंसा बोलते हैं किना तीस रुपए कलो तीस रुपए कलो चलो आप ये आदा कलो देदो तो आप देख शकते हैं ये रोंसा है हम तो फिलाल में जानते नहीं है लेकिन एक किसक बंदू है और सभी एक उसवहा बंदू है लेकिन टेक किसके लगान देख बंदू है ये आदिवेक जो अ बांदों है कि बंदू है ये लिए पोड़िख जरो कि आ बाद किसके लिए बहुत बहुत दजनल बादब है और आँगे आप मूली बगेरा यहां से खरी सकते हैं हरी मिर्श है राइशन है और काफी ज़्यादा इश्वेस है काफी जगे में हाँ पर बजार लगता है हिलाल में कुछ दिन से यहां पर एक कुछ कीचड़ हो गया है आप देख शकते हैं वरना यहां शवी जगे बजार लगता था यह देखिए क्योंकि बरसाद का समय चल रहा है तो उस बज़े से यहां पर काफी कुछ कीचड़ हो चुका है और आप देख सकते हैं यहां पर पुरिया लोकी है वही सारी सारी सब्जियां है इस समय जो सब्जियां है वो काफी मिख चुकी है और विड़की आपका स्वागत है हमारी चैनल पर पकड़ो क्या नाम है आपका हरें जी कहां से आएं आप आटा से पिकर कितने बरसों से आप यहां पर सब्जियां बिचने काम कर रहे हैं पांस साल से तो अपने खेट पर ही होगाई है या खेट पर ताजा सब्जियां होगाते हैं तो आपका यह काला वाला बैगन का रेड है अब 20 रुपय के लो जला है आदा के लो दो यार अच्छा सा किरा मत देना किरा बचा है किरा बचा है तो पर रहें दो और बिंडी कैसी दें अच्छा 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 आधा कलू हो जाएगी आदे के यहां पर लोकी बगेरा है और को सब्जी यह खरीद के लाएं या खरीद ली है बैपारी का है माल जब बैपारी बगेरा भी यहां पर आते हैं जो किसानों से क्या है कि फोको में सब्जी में के देखिए आंगे जब विद्स में अच्छा इन आधा कदू करेंड़ा कि दसको मता है अधा कि आहां जजाए द्दो सॕने आधा किलो आधा किलोगेर लिए द्सको आधा मताधा किलो जाएगने दो आधा किलो पॉप आप जाता कर दो भाई या जाता कर दो एक बनो रहा है डाल वह है कि इनने हो गए लो और आप देख सकते हैं काफी कुछ जो कस्टमर बंदू है यहां से जो हरी सब्सक्राइब लेने का काम कर रहे हैं काफी जो ग्रामी है सिम्ला के जी दीजादा सिम्ला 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 माँ थे थीजो प्ता और दो जाएदियो ढाई सग्राम कर दीए तो इस समय आप देख सकते हैं बजार में कीचण होनी के बज़े से जो किसान हैं जो बजार लगाने का काम करते हैं यहां पर दुकाने सजाने का काम करते हैं उनको काफी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है तो आप देख सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं बजार इस समय खचाखच लगा हुआ है और यहां पर बजार में जो कीचण होन यहां पर जो कश्मर बंदू हैं जो हरी शब्जियां ताजी शब्जियां लेने का काम कर रहे हैं उनको भी काफी दिक्तों का सामना करना पड़ रहा क्योंकि यहां पर आप जिस प्रकार से एक नॉर्मल तरीके से आप निकलने का काम कर सकते हैं लेकिन नहीं निकल पाएंगे क्योंकि यहां पर इतने जादा मत्रा में यहां पर कीचड़ है तो इस वीडियो के माद्यम से मैं कहना चाहूंगा कि जो यहां के जो प्रदहान हैं या प्रदहान के जो लोग हैं जो वेक्ती हैं तो वो इस कीचड़ को हटवाने का कोसिस करें प्रयास करें अपनी इस जिम्मyards को नर्वहन करें इस जिम्मyuदारी को अबरें और कि आटा हिंग इन्दर में जो सफाई करमचारी हैं उनकी ये और आपको यहां कष्टमर को सब्सक्राइब सबस्क्राइब करें कि 가서 कर दें किन आफ इसबवी को मेν सबस्क्राइब करें चलिए फिर मिलते हैं किसी नए ओफ vaccin में नमस्फीर झाल